कम्प्यूटर से PDF कैसे बनाए नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपता हमारे YouTube चैनल पे और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आप भी इस्तिमाल कर रहे हो कम्प्यूटर और आप अपने कम्प्यूटर की मदस से यानि कम्प्यूटर के अंदर किसी फोटो को PDF बनाना चाते हैं आपके पास कोई फोटो है आपके आधार कार्ड पैन कार्ड या किसी चीज़ कोई फोटो है और उसको आप PDF बनाना चाते हैं तो कैसे बनाते हैं आईए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं सबसे पहले आप अपने कंप्यूटर में कोई भी वेब बराउजर ओपन कर लीजिए हम यहाँ पे Google Chrome ओपन करेंगे क्योंकि जादतर कंप्यूटर में Google Chrome ही होता है अब यहाँ पे आपको उपर की तरफ सर्च करना है यहाँ पे आपको एक बॉक्स मिल जाएगा सर्च करने के लिए यहाँ पे आप लिखे easepdf.com आप इसे ध्यान से देख लीजिए और इसको सर्च कर लीजिए फिर आपके पास यह वाला पेज आ जाएगा नीची की तरफ आईए यहाँ पे आपको एक option मिलेगा jpg2pdf आप इस पे click करें थोड़ा सा wait करें यहाँ पे कहेगा add file इस पे click करें अब यहाँ पे आपके पास यहाला पेज आ जाएगा यहाँ पे आप वो फोटो ले लीजिए जिसको आप pdf बनाना चाहते हो तो यहाँ पे हमें एक यह वाली फोटो लेंगे तो आप control के साथ वो वाली सारी फोटो ले लीजिए तो हम एक यह वाली फोटो ले लेते हैं फिर नीची की तरफ एक फोटो है यह वाला हम यह फोटो ले लेते हैं फिर एक और फोटो है हमारे नीचे की तरफ हम इस फोटो को लेते हैं और यह फोटो लेते हैं चार हमने फोटो ली है जहाद पर आपको किलीक करना है। अब इसको उठा के इधर कर देंगे सबसे पहले और यह हो चुका है। इसके बाद यहाँ पे आप नीचे की तरफ ध्यान दीजिए यहाँ पे आपको मिलेगा ले आउट आप इसे portrait करें या landscape देख लीजिए हम इसे portrait करेंगे इसके बगल में आपको मिलेगा page size आपको इसका size क्या रखना है page गा तो देख लीजिए हम A4 करेंगे आपको भी A4 करना है margin set कर लीजिए और create PDF पे आप touch करें या click करें थोड़ा सा वेट करना है आपको एक या दो मिनट का और यहाँ पे आपको जो PDF है वो create होने लग जाएगा और आपके पास कुछ इस तरीके का page show कराएगा और यहाँ पे आपके पास एक नया page जाएगा जो कि कुछ इस तरीक होगा यहाँ पे आपको मिलेगा डाउनलोड इस पे किलिक करें थोड़ा सा वेट करें और यहाँ पे आपका PDF डाउनलोड हो जाएगा नीचे की तरफ आप इसे open कर लीजिए simple और यहाँ पे आपका PDF शो करा देगा आप देख सकते हैं पहले हमारी photo आ गई है दूसरी ये व तो कमेंट करना ना भूलें